जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों अगर आपने recently Realme 10 Pro Plus 5G device लिया है या फिर कोई कर्व डिस्प्ले वाला मोबाइल लिया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर इसका डिस्प्ले टूट जाता है तो आपको क्या करना है और कितना कॉस्ट इसमें लगता है, और अगर आप चाहते हैं कि डिस्प्ले ना टूटे तो यहाँ पर आपको क्या प्रिकॉशंस लेना पड़ेगा, क्योंकि यह हादसा दोस्तों मेरे साथ खुद हो चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे जो मोबाइल है Realme 10 Pro Plus का डिस्प्ले टूट चुका था और बहुत सारे वीडियोस मैंने इस टूटे हुए डिस्प्ले के साथ ही बनाए हैं, इसलिए आपने ऑब्जर्व भी किया होगा और बहुत सारे यूज़र्स ने मुझे कमेंट भी किया था। वैसे दोस्तों 10 Pro और 10 Pro Plus के रिगार्डिंग बहुत सारे वीडियोस हमने चैनल पे बनाए हैं, चेकआउट जरूर से करिएगा। यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं Realme 10 Pro Plus 5G device की। इस मोबाइल में दोस्तों 6.7 इंचेस का कर्व डिस्प्ले मिलता है जो कि 128 रिफ्रेश रेट के साथ में आता है। डिस्प्ले काफ़ी सुपर क्वालिटी का है, बट यहाँ पे इसको बचा के रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि दोस्तों ये कर्व डिस्प्ले मोबाइल है। अगर नॉर्मल डिस्प्ले मोबाइल आपका अगर गिरता है तो उसके बचने के चांसेस जो है 50% से ज़्यादा है, बट अगर ये मोबाइल आपके हाथ से एक बार गिर जाता है तो इसके बचने के चांसेस 99% नहीं है, 1% चांस में भी हो सकता है। तो यहाँ पे मोस्टली जो कर्व डिस्प्ले मोबाइल रहते हैं यहीं से ब्रेक होते हैं, कॉर्नर से। यहाँ पे दोस्तों आपको ध्यान रखना होगा कि मोस्टली जो डिवाइस है जब भी आप अगर लेते हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपको प्रिकॉशंस लेना पड़ेगा। अब दोस्तों मेरा जो मोबाइल गिरा था यार, यहाँ मेरी ही गलती से गिरा था। मैं जब स्लो मोशन वीडियो बना रहा था यूट्यूब में तो मैं कुछ ज़्यादा ही पास में आ गया था और यहाँ से हैंड से ये जो मोबाइल गिरा था कंक्रीट वाली स्ट्रीट पे गिरा था, जिससे कि ये ब्रेक हो गया था कॉर्नर से। और भाई आपके साथ ये हादसा ना हो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप ध्यान रखें। यहाँ पे दोस्तों अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो जाता है तो Realme की सर्विस सेंटर वाली साइट में आप जा सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दे दूंगा। यहाँ पे वारंटी भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे स्पेयर पार्ट्स वाले सेक्शन में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे हैंडसेट सिलेक्ट कर लीजिएगा क्योंकि ये हैंडसेट है, एंड यहाँ पे 10 Pro Plus आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। और जैसे ही आप 10 Pro Plus यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं इसकी सारी डिटेल आपके पास आ जाएगी कि कौन से इसके पार्ट्स का क्या रेट है। तो आप देख सकते हो 25K का जो मैंने मोबाइल लिया था उसकी स्क्रीन यहाँ पे डिस्प्ले टूटा है तो सेवन ट्रिपल नाइन यानी एट थाउजेंड रुपीज़ का यहाँ पे डिस्प्ले पड़ रहा है और सर्विस सेंटर वाला आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक चार्ज कर सकता है। तो अप्रॉक्सीमेटली आपका जो बजट है मोस्टली नाइन थाउजेंड के आसपास समझ गया, क्योंकि ये कर्व डिस्प्ले मोबाइल है। एंड यही पार्ट्स अगर डिस्प्ले आपका ten Pro Plus five G device, ten Pro five G device का ब्रेक होता है तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्क्रीन कॉस्ट इसका सिक्स थाउजेंड रुपीज़ है। तो भी डिस्प्ले को बचा के रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे ही दोस्तों आप अपने मोबाइल को अनबॉक्स करते हैं, यहाँ पे एक टीपीयू कवर केस दिया हुआ है, ये अच्छी क्वालिटी का है। अगर इससे अच्छी क्वालिटी आपको और भी चाहिए तो मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन आप सबसे पहले तो यार इसको यहाँ पे वेयर करवा दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो इसके जो कॉर्नर्स हैं ये निकले हुए हैं, ताकि अगर आपका मोबाइल निकलता है मोस्टली कॉर्नर से ही ब्रेक होते हैं, तो यहाँ पे ये जो है आपका मोबाइल प्रोटेक्ट कर सके। लेकिन दोस्तों इसका सेंटर वाला पार्ट से देख सकते हो आप, सेंटर वाला जो डिस्प्ले है ये कर्व डिस्प्ले होने के कारण ये निकला हुआ है।
अगर आपका मोबाइल डिस्प्ले तरफ से जाता है तो कोई भी बचने के चांसेस नहीं है। मोस्टली यहाँ पे इस तरह के ही ड्रॉप्स हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि मेरा मोबाइल भी कॉर्नर से ही ब्रेक हुआ था और उस समय यहाँ पे मैंने जो है इसका टीपीयू कवर केस नहीं पहनाया था, तो मेरी ये गलती हो गई है, बट आप ये गलती नहीं करिएगा। यहाँ पे आप चाहो तो इसको अच्छे से वेयर करा सकते हो। इसके अलावा मार्केट में और लोकल मार्केट या ऑनलाइन में आपको पार्ट्स मिल जाएंगे इसके बैक कवर्स वगैरह। साथ ही में दोस्तों आप एक जो ग्लास है इसका यूज़ ज़रूर से करिएगा। अच्छी क्वालिटी का जो ग्लास है वो अगर आपको ऑफलाइन मिल जाता है तो अच्छी बात है, ऑनलाइन भी यहाँ पे 500 के रुपीज़ तक अच्छे से अच्छा ग्लास मिल जाएगा। और पीछे आप जो है स्क्रीन लगा सकते हैं। स्क्रीन का भी वीडियो मैं बहुत जल्दी लेके आने वाला हूँ, बहुत ही अच्छी स्क्रीन इसकी प्रोवाइड कर देंगे, जिससे कि आप जो है इस मोबाइल को प्रोटेक्ट करके रख सकते हैं। अगर आप इसको ऐसे ही यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली डेंजरस हो सकता है, जैसे कि ये मेरे साथ हुआ है। तो भगवान करे आपके साथ ऐसा हो, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप अवेयर रहें। तो भाई कंपनी ने कम दाम में काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें इस मोबाइल में प्रोवाइड की है। आप अगर इसे प्रोटेक्ट रखेंगे तो काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे वीडियोस इस डिसेंट मोबाइल के रिगार्डिंग हमने चैनल पे बनाया है, चेकआउट जरूर से करिएगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद बोलते रहिए, वंदे मातरम।